Hello Friends! 2022 में अगर आपको आपके यूट्यूब चैनल का monetization अन करवाना है तो आपको आपके यूट्यूब चैनल के monetization के लिए YouTube के 4 criteria को फुलफिल करना है उसे complete करना है पहला criteria जो है दोस्तो 1000 subscriber आपको चाहिए second criteria जो है दोस्तो तो उसके अंदर आपको 4000 public watch hours चाहिए 4000 घंटे आपको public watch hours जो है वो आपको चाहिए तिसरे criteria जो है दोस्तों वो यह है कि आपके YouTube channel के उपर किसी भी तरह की community guideline spike नहीं होनी चाहिए और चाहिए और चाहिए 4th जो criteria है दोस्तों वो यह है कि आपके channel का 2 step verification on होना चाहिए तो आज के इस वीडियो का जो main topic है तो वो यह है दोस्तों कि आप किस तरह से अपने YouTube channel का 2 step verification on कर सकते हैं दोस्तों मैं हूँ तवकिर खान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel at house सबसे पहले वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूर कर लिजिए और आगी भी दोस्तों आपको मैं मेरे इस channel के उपर 2022 के अंदर भहुती informative और भहुती दोस्तों helpful video देता रहूँगा तो मेरे channel के साथ बने रहिए तो बात करते हैं दोस्तों कि किस तरह से आप अपने mobile के अंदर अपने YouTube channel का जो 2 step verification है उसे on कर सकते हैं पार्च मिनट आपको लगेंगे लेकिन यह दोस्तों यह mandatory है यह कमपर सरी है तो चलिए दोस्तों वीडियो के main topic को शुरू करते हैं और सीखते हैं कि किस तरह से हमें अपने YouTube channel का 2 step verification को on करना है दोस्तों आपको आपके YouTube channel को mobile के अंदर किसी भी यहाँ पर open होगा उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक option दिखाई देंगा monetization का आप यहाँ पर देख सकते हो इसके उपर आपको click करना है click करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से interface open होगा जहाँ पर आपको monetization का जो criteria है वो भी दिया है कि 1000 subscriber की जरूरत है 4000 public watch hours और उसके सी के साथ साथ two step verification और यहाँ पर आपके channel के उपर कोई भी community guideline spike नहीं होनी चाहिए तो हम इस वीडियो में बात करने वाले कि किस तरह से हमको two step verification on करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हों कि two step verification का जो option से तो यहाँ पर कहे रहा है कि turn on now तो चलिए हमें turn on now के उपर click कर देना है click करने के बाद में दोस्तों कुछ इस तरह से यहाँ पर options आ जाएंगा तो आपको यहाँ पर continue के उपर click करना है continue के उपर click करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपना जो email ID का जो password है जिससे आपने YouTube चैनल बनाया है उसको यहाँ पर इंटर कर देना है तो चलिए मैं उसे इंटर कर देता हूं password इंटर करने के बाद में आपको next के option पर click करना है आपके सामने कुछ इस तरह का interface ओपन होगा और यहाँ पर आपको इस तरह के option दिखाए देंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि these devices can get prompts तो यहाँ पर पहले option में आप देख सकते हो कि galaxy m21 2021 edition और दूसरा जो है 10 10 और E करके option यहाँ पर आ रहा है तो अब ऐसा क्यों आ रहा है तो दोस्तों 10 और E यह जो option आ रहा है तो दोस्तों यह मेरा पुराना mobile था और हाली में अभी मैंने एक मैने पहले galaxy m21 2021 edition का यह mobile लिया हूं और इसी के अंदर अभी यह जो वीडियो है मैं shoot कर रहा हूं और इसी मैं सारे दोस्तों मैंने जो अपना यूट्यूब चेनल वगएर इमेल आइडी इसमें open करके रखी और जो 10 और E था वो मेरा पुराना mobile था पहले उसी में सारी चेनल वगएर में चला था तो दोस्तों इसलिए हाँ पर यह option दिखाए दे रहा है तो यहाँ पर हमको down side के अं mobile नमबर यहाँ पर इंटर कर देता हूं mobile नमबर इंटर करने के बाद हमें send के option पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दोस्तों यह mobile नमबर इसलिए इंटर करना है कि जब भी दोस्तों आप किसी third party application के अंदर device के अंदर आप अपने YouTube चैनल को अपनी email ID को open करूंगे तो व mobile नमबर पर आपको एक code भेजा जाएंगा उस code को इंटर करने के बाद बाद ही आप उस जो थर्ड डिवाइस रहेंगा उसके अंदर आप अपना चैनल अपना email ID जो है वो access कर पाऊंगे तो यह चीज़े YouTube के और से इसलिए की जा रहे है दोस्तों की हाली में recently बहुत सारे YouTube YouTube चैनल बढ़े YouTube चैनल मिलियंस वाले सब्सक्राइबर वाले YouTube चैनल जो हैक हो रहे थे कंप्रोमाइज हो रहे थे तो इस हैकिंग से कंप्रोमाइज से बचाने के लिए क्लिक करते हैं इसके पीज़े बहुत सारी मेहनत रहती है दो तीन साल की और सदनली अगर उसे कोई हैक कर लेता है तो बहुत ही प्रॉब्लमेटिक होता है तो यहाँ पर हमने मोबाइल नमबर इंटर कर दिया है अब चलिए हम हम सेंट ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो इस मोबाइल नमबर के उपर एक कोड आएंगा उस कोड को हमें यहाँ पर इंटर कर देना है और उसके बाद में नेक्स के ओप्शन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो कि सारी इंफोमेशन यहाँ पर आ चुकी है अब हमें जस्ट यहाँ पर टर्न आउन जो है इसे क्लिक करना है और हमारा जो टू स्टेप वेरिफिकेशन ने वो अन हो जाएंगा यहाँ पर मैं टर्न आउन के ऊपर क्लिक कर देता हूं दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि सिर्फ पांच मिनट लगे है और हमारा जो चैनल के जो इमेल आईडी का जो टू स्टेप वेरिफिकेशन ने वो अन हो चुका है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमें हमारे चैनल को अगर monetize करवाना है तो इस चार क्राइटिरे को अब पूरा करना है 2021 के अंदर जिसके अंदर two step verification है और 1000 subscriber है 4000 public watch hour से और हमारे चैनल को पर कोई भी किसी भी तरह की community guideline strike नहीं होने चाहिए तो आप भी दोस्तों अपने YouTube channel का जो two step verification है इस तरह से on कर सकते हो बड़ी ही आसानी से अगर आपको ये वीडियो helpful लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्ट्राइब जरूर कीजिए थेंक्यू